साल 2020 आपको याद है 2020 इस साल में क्या आया कोरोना आया और ये पूरा साल पूरा का पूरा साल कोरोना खा गया उसके बाद साल 2021 2021 इसमें क्या आया डेल्टा वेरियंट अभी आया और इसको खा गया पूरा साल लगबग निकली गया अब है साल 2022 और सामने क्या दिख रहा है ओ माइक्रॉन अब सवाल ये है कि क्या ये ओ माइक्रॉन 2022 को खा जाएगा क्या साल 2022 भी कोविट की भेट चड़ने वाला है और ऐसा क्यूं कह रहा हूँ आपको समझना चाहिए इतने हलके में मत लीजे ओ माइक्रॉन को ओ माइक्रॉन वर्सिस 2022 की बाद का हॉंग कोंग से एक रिसर्च आई और ये रिसर्च बहुत डराने वाली है हॉंग कोंग युनिवर्सिटी ने बताया है कि ओ माइक्रॉन संक्रमन के हवा से फैलने की संभावना है बहुत ध्यान से सुनिए हवा से आप पेशन्ट के नजदीक भी ने जाएंगे तब भी ओ माइक्रॉन आप तक आ सकता है ये हॉंग कोंग युनिवर्सिटी दावा कर रही है मरीज के संपर्क में आई बिना भी संक्रमन हो सकता है मतलब आप सोचे कि मेरे घर में किसी को ओ माइक्रॉन से कोरोना हुआ और वो फलाने कमरे में है और हम तो दूसरे कमरे में है दूसरे कमरे में भी आपको हो सकता है तीसरी बड़ी बात री यूजेबल मास्क लगाने से भी संक्रमन का खत्रा है जो बड़ा डिजाइनर मास्क पहन के घुमते हैं कि फिर लगा लिया फिर लगा लिया कौन नयानया मास्क रोज करी दे उससे भी ओमाइकरॉन हो सकता है और जो हेल्थ वर्कर्स लगाते हूं उनको तो और खत्रा है अब यह जो कह रहा हूं यह क्यों कह रहा हूं समझे हॉंग कॉंग में जो रिसर्च हुई वो क्या कह रही है जो ओमाइकरॉन के पहले दो केस थे उन पर इन लोगों ने रिसर्च की और इन दोनों केस के बारे में आपको डिटेल जाने चाहिए पहला 11 नवंबर को दक्षिन अफरीका से 36 साल का यात्री आया हॉंग कॉंग जो मरीज A है और 10 नवंबर को कैनेडा से 62 साल का यात्री हॉंग कॉंग आया वो मरीज B है माने दोनों आपने देख लिया दोनों को ओमाइकरॉन था दोनों होंग कॉंग पहुचे थे, एक का नाम A है, एक का नाम B है, A की उम्र 36 साल, B की उम्र 62 साल और रियल बता रहा हूँ, A, B नाम रखा है तो इसका मतलब यह नहीं कि कहानी बता रहा हूँ इन दोनों यात्रियों को कॉरिंटीन करने के लिए होटल भेजा गया अब बहुत दिल्चस्प काहानी है, सुनिए वहाँ क्या हूँ इन्हें रीगल एरपोर्ट होटल में कॉरिंटीन किया गया, होंग कोंग के 13 नवंबर को मरीज A में O माइक्रॉन की पुष्टी हो गई 17 नवंबर को मरीज B में भी O माइक्रॉन की पुष्टी हो गई लेकिन बड़ी बात ये है कि 17 के पहले ही कोरोना की पुष्टी तो हो गई थी पेशेंट B को लेकिन उसमें O माइक्रॉन नहीं था, तो फिर आया कहां से? स्टडी में बताया गया कि मरीज A से मरीज B में O माइक्रॉन का संकर मन हुआ अब इसमें हैरानी वाली बात ये है कि दोनों मरीज होटल के कमरे से बाहर निकले ही नहीं था क्योंकि कॉरिंटीन किया वा था उनको, A वाला अपने कमरे में B वाला अपने कमरे में A को quarantine किया गया उसमें O-micron निकला दोनों अलग कम्रे में बंदने है तो कैसे पहुचा O-micron? अचाब कहेंगे कहीं निकले होँगे कहीं मिले होँगे मन नहीं लग रहा होगा गुमे होँगे पूरा CCTV फोटेज ज्खा कन लिया चेक कर लिया एक एक दिन का एक मिनिट का दोनों अपने कमरे से बाहर निकली नहीं थे किसी के संपर्क में नहीं आए फिर भी एक मरीज से दूसरे मरीज में ऑँ Krone का संकर्मन क्यों फेला इसके बारे में हॉंग कॉंग उनिवरस्टी की स्टडी में ये बताया गया कि संपर्क में आए बिना संक्रमन इसलिए हुआ होगा क्यूंकि कॉरेंटीन होटल में दोनों मरेज़ों के रूम आमने सामने थे जिसने क्वारिटीन किया उसको क्या समझ थी कि ऐसा भी हो सकता है टेस्ट सैंपल कलेक्शन के लिए होटल रूम खोला गया होगा पेशन्ट तो बाहर नहीं आया लेकिन रूम खुला फूड डिलिवरी या कचरा फेकने के लिए रूम खोला गया होगा होटल का स्टाफ तो पीपी कीट पैनके चल रहा था ओमाइकरॉन संकरमित मरीज बी ने रियूजिबल मास्क लगाया था रूम खोलने पर कई बार मरीज बी ने मास्क भी नहीं लगाया था अब उसको लग रहा भाई सामने वाले का रूम बंद है ना हमको क्या जरूरत है मास्क लगाने लेकिन ओमाइकरॉन का वाइरस हवा में था ये ने दर्वाजा खोला अपना काम की अंदर चला गया अब मालीज चे खाना लिया अंदर चला गया लेकिन उसका ओमाइकरॉन वाइरस बहार रहaches एसस्टडी दावा कर रही है होंक गॉम इनिवरस्टी और हवा से ओमाइकरॉन जो है वो मरीज B में पहुंच गया है होंक़ॉं इनिवरस्टी के मताबरों से संक्रमित पहले मरीज ने इस ने री आुजा ब्लैक कलर वाल्व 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 disposable mask disposable mask ये आपको बता रहा था वो ये reusable वाला है यही कह रहे हैं कि वहाँ पहना वाता है और disposable वाला दिखाए जा रहा है उसकी तस्वीर डालिए नीला रंका जो आप पहनते हैं ये ऐसे normal इस्तमाल के लिए नहीं होता है ओमाइकरॉन के खत्रे को रोकरे में ये mask सक्षम नहीं माना जा रहा है ये surgical mask है reusable और disposable mask क्यों सुरक्षित नहीं है ये आपको वीडियो के जरीय समझाते है reusable या disposable mask लगाकर जब आप सांस लेते हैं तो हवा filter होकर जाते है अगर ओमाइकरॉन वेरियंट मरीज में इन दोनों में से कोई mask लगाया है तो ओमाइकरॉन वेरियंट हवा में फैल सकता है ये आप वीडियो से देखिए जब सांस अंदर जा रही है तो filter है लेकिन जब निकल रही है तब filter नहीं है जिससे दूसरे को संक्रमन हो सकता है आप मिलेंगे नहीं है भै हावा में गया उसके बाद तरते तरते कहा जा रहा है भगवान जाने किसको छूरा है भगवान जाने सबसे सुरक्षित mask surgical mask बना जाता है खास तोर पर डॉक्टर नर्स हेल्थ वर्कर्स के लिए ये वाला उस वक गलत बोला था फोटो इन्होंने गलत डाल दी ये वाला mask सबसे सुरक्षित मांग जाता है ये उनकी होंग कॉंग यूनिवर्स्टिक हिस्टडी कह रहे है ये हवा में संक्रमन फैलने से भी रोखता है मेडिकल प्रैक्टिस करने वाले हेल्थ वर्कर्स को सर्जिकल मास्क ही पहनना चाहिए भारत में ओमाइक्रॉन के केस भी बढ़ रहे है ये अब चिंता की बात है इतना निश्चिंत मत हो जाईए कि आपको जो है ये निश्चिंतता जो है वो चिंता में डाल मुंबाई में कितने केस हैं भाई ओमाइक्रॉन के दो दो केस मिले हैं और ये दोनों नए मिले हैं कुल केस कितने केस हो गए हैं कुल केस 23 केस 23 केस और 3 दिसमबर को भारत में कितने केस थे? 3 दिसमबर में दो केस थे मातर सिर्फ एक स्टेट में और एक राज्य में थे आज की डेट में कितने हैं? आज 5 राज्यों में ये फैल चुका है और 23 केस हो चुका है मतलब 3 से 6 दिसमबर तीन दिन के अंदर एक राज्यों से पाच राज्यों हो चुका है और 2 केस से 23 केस हो चुका है हलके में मत लीजे जो बता रहा हूँ हवा में फैल रहा है रियूजिबल मास्क में भी फैल सकता है ओ माइकरॉन पर डबलू एचो ने क्या कहा है इस वेरियंट से संक्रमन के 90 दिन में फिर से संक्रमन के केस डेल्टा वेरियंट जो था जो पिछला वाला था उसकी तुलना में तीन गुना जादा कॉमन है इस वेरियंट की गंबीरता को समझने में अभी दो-तीन हफते लगेंगे दक्षिन अफरिका में इस वेरियंट से बच्चे भी संक्रमित हो रहे है जिन लोगों को वेक्सीन नहीं लगी है उन पर बड़ा खत्रा है बार-बार जो शो करके बोलता हूँ वेक्सीन लगवाईए लगवाईए पहला डोज ले लिया है तो दूसरा लीजिए कोई कमी नहीं है वेक्सीन की नहीं समझ रहे हैं पच्चताईएगा बोट्सवाना से निकला ओमाइक्रॉन वेरियंट आज दुनिया के कई देशों में फैल चुका है इसकी रफतार बहुत तेज है और कैसे रफतार रोख सकती है सिर्फ हम और आप रोख सकते है एतियाद भरत कर और वैक्सीन लेकर इसकी रफतार भी रोकिये मैं भी जरा पाटशाला की रफतार रोकता हूँ एक ब्रेक ले रहा हूँ उसके आदे हिस्ट्री की क्लास